इस्राइल में बने इएरक्राफ्ट की टेस्ट फ्लाइट Electric Flying Vehicle बनाने वाली इस्राइल की स्टार्ट अप कमपनी एर ने एक ऐसा एरक्राफ्ट बनाया है जो एक बार चार्ज करने पर एक सुस्तक्तर एलोमेटर का सफर तै कर सकती है हाल ही में Civil Aviation Authority के सूपर वीजन में इसकी टेस्टिंग भी इसका नाम Air One रखा गया है इसकी रफ्तार 250 किलोमेटर प्रति गंटा है और यह 1200 फीट की उचाई पर उड़ सकता है Times of Israel की रिपोर्ट के मताबक कमपनी के CEO और को फाउंडर राली प्लार्ट ने कहा यह electric vehicle take off and landing aircraft 2024 तक बिकरी के लिए मार्किट में उतर जाएगा इसमें दो लोगों के बैठने की जगा रहेगी जिसमें पाइलट और पसंचर होगा इसकी कीमत लगभग 1.5 करोड होगी रानी प्लाट ने कहा Air One को पर्सनल यूज के लिए बनाया गया इससे कम दूरी की यात्रा करना असान होगा यह traffic jam की स्थिती से आपको असानी से बचा सकता है इसके wings foldable है ताकि parking में असानी हो यह किसे भी flat surface पर take off और landing कर सकता है ऐसी ही और जनकरियों के लिए हमारे One Media चनल को सब्सक्राइब करें लाइक करें, कमेंट करें और शेयर करें धन्यवाद